Hello everyone, welcome to Magnet Brains. Myself Prateek Karn स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel magnet brains पर, जहां पर आपको मिलता है क्वालिटी कंटेंट, क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल बाकायदा फ्री ऑफ कॉस्ट। केजी से लेकर के class 12 तक का पूरा एजुकेशन सब आपको मिल जाएगा डिटेल्ड वीडियो फॉर्मेट में। और अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं तो आप जानते हैं क्या करना है आपको। Magnet Brains का हिंदी मीडियम चैनल भी है, जा करके सब्सक्राइब कर लीजिएगा और एकदम याद से, एकदम याद से नोटिफिकेशंस को ऑन कर लीजिएगा, ठीक है। इससे होता क्या है ना कि जैसे हिंदी मीडियम के चैनल पर कोई वीडियो अपलोड होगा, चाहे वो रिकॉर्डिंग हो, चाहे कोई लाइव क्लास हो, कोई लाइव अपडेट हो, तो उसकी जानकारियां, उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाएंगी। आप किसी भी कंडीशन में कुछ भी मिस आउट नहीं करेंगे। बस एक बात का आप खास ख्याल रखें कि हिंदी मीडियम के चैनल पे क्लास 6 से class 12 तक का पूरा कंटेंट अवेलेबल है। कौन कौन से स्टेट बोर्ड से सर? एमपी बोर्ड है, बिहार बोर्ड है, यूपी बोर्ड है, राजस्थान बोर्ड है और दिल्ली बोर्ड है। और अगर आपको E-Notes या ई बुक्स चाहिए तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगी आपको, जा करके आप चेकआउट करें, वहां से आप E-Notes और ई बुक्स भी अवेल कर सकते हैं, ठीक है। तो चलें जरा कहानी को शुरुआत देते हैं। Class 12 physics chapter 5 magnetism and matter का NCERT solution लेकर के आ गए, ठीक है। मैंने हमेशा आपसे कहा है किसी भी चैप्टर में अगर आपको लगे ना ऐसा कि अरे मेरे को सब आ गया, सब आ गया, सब आ गया, बस एक बार इत्मीनान से जाकर के NCERT खोलना, ठीक है, उसके टॉपिक्स पढ़ना, उसके बाद NCERT के जो क्वेश्चंस हैं वो अटेम्प्ट करके देखना, ठीक है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बनेंगे नहीं, ठीक है, बस मैं ये कह रहा हूँ कि आपको ना हर क्वेश्चन कुछ ना कुछ बेसिक चीज़ सिखा करके जाएगा। तो आप इसको ऐसे भी ले सकते हैं कि हाँ ठीक है, NCERT solution जो है ना वो कहीं ना कहीं अपन को एक फैक्ट चेक देते हैं, ठीक है, कि क्या सच में जितना तुम उड़ रहे हो क्या तुम उसके लायक हो, है ना। अगर हो तो बहुत बढ़िया, सारे क्वेश्चन बन जाएंगे, अगर नहीं हो तो सवाल आपको कुछ ना कुछ सिखा करके जाएगा, ठीक है। तो चलें अब शुरुआत देते हैं, इसके पहले क्वेश्चन पे आपको लेकर के आते हैं बिना किसी समय को गवाए। तो जो पहला वाला क्वेश्चन है वो क्या बोलना चाह रहा है, a short bar magnet placed with its axis at 30 degree with a uniform external magnetic field of induction 0.25 tesla, ठीक है। तो यहाँ पे हर एक चीज जो है ना वो आपको डेटा वाइज गिवन है, तो मैं चाहूंगा कि आप इस क्वेश्चन को अच्छे से देख लें और उसके बाद फिर इसको सॉल्व करना मैं स्टार्ट करता हूं, ठीक है। सवाल देख लिया आप लोगों ने, अब जरा इसको मैं सॉल्व करना स्टार्ट करता हूं। तो भाई जो गिवन है उसको लिखते हुए चलना अच्छे से, ठीक है, जो गिवन है उसको अच्छे से लिखते हुए चलना। क्या लिखा हुआ है, एक शॉर्ट, एक शॉर्ट बार मैग्नेट है placed with its axis at 30 degree with a uniform external magnetic field, ठीक है। तो पहली बात तो यहाँ पे ऐसा है कि अपने पास ये जो बार मैग्नेट है, ठीक है, जरा गौर फरमाएंगे आप तो मजा आएगा। ये अपने पास एक बार मैग्नेट है, कोई दिक्कत नहीं सर, कोई दिक्कत नहीं है। ये रहा अपने पास में एक बार मैग्नेट, ठीक है। अब इसके पोल की स्ट्रेंथ होगी, तो ये एक पोल की स्ट्रेंथ होगी और ये होगी दूसरे वाले पोल की स्ट्रेंथ, ठीक है। अब जैसे कि आप लोग जानते हैं कि अगर मैं इसको साउथ वाला बोल देता हूं तो ये नॉर्थ वाला पोल बन जाएगा, ठीक है। अब क्या हो रहा है कि इनको जोड़ने वाली एक लाइन होती है, ठीक है, इनको जोड़ने वाली एक लाइन होती है और इसका सेंटर होता है, इनको जोड़ने वाली एक लाइन होती है, इसका सेंटर होता है, इसे कहते हैं centre of the magnetic dipole, ठीक है। और साउथ से नॉर्थ की तरफ डायरेक्टेड होता है, साउथ से नॉर्थ की तरफ डायरेक्टेड होता है मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट, ठीक है। साउथ से नॉर्थ की तरफ क्या होता है, मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट होता है, इसको अपन एम बोल देंगे। यस सर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। उसके बाद क्या है कि सारी की सारी जो एक्सटर्नल फील्ड लाइन्स है ना वो इस तरफ है, ऐसे ऐसे ऐसे, एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड, ठीक है, जाओ रे। सारी की सारी जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है वो दरअसल ऐसे एक्ट कर रही हैं, ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है, एब्सोल्युटली करेक्ट सर, ठीक है। ऐसे सारी की सारी जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है वो इस तरफ काम कर रही हैं। और यहाँ पे सबसे खूबसूरत बात क्या है ना कि इन सब के बीच में जो एंगल बन रहा है, ठीक है, यहाँ पर ये जो एंगल बन रहा है ना, this angle itself is 30 degree, ये सवाल में ही गिवन है बेटा, ठीक है, ये सवाल में ही गिवन है कि एंगल इज 30 डिग्री, ठीक है। तो एक्सिस और एक्सटर्नल फील्ड का एंगल जो है वो 30 डिग्री है, एक्सटर्नल फील्ड है 0.25 टेस्ला की, तो गिवन है कि मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन इज सर 0.25 टेस्ला, ठीक है। आगे फिर क्या बोला जा रहा है, एक्सपीरियंसेस आर टॉर्क, टॉर्क भी गिवन है, मैग्नीट्यूड है 4.5 10 टू द पावर माइनस टू, तो टॉर्क है कितने का सर, 4.5 और 10 टू द पावर माइनस टू, ठीक है। जूल या फिर न्यूटन मीटर का आप इसको टॉर्क मान सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। What is the magnitude of magnetic moment of the magnet, ठीक है, आपसे ये पूछा हुआ है कि भाई साहब थीटा की वैल्यू 30 डिग्री के बराबर है, तो what is the magnitude of the magnetic dipole moment, इसकी आपसे फरमाइश करी गई है, ठीक है। अब जरा गौर करते हुए चलना, अगर आपको यहाँ पे m की वैल्यू निकालनी है तो जो फॉर्मूला अपन यूज करेंगे, भाई इन टर्म्स को देख के कुछ याद आ रहा है क्या, याद इन टर्म्स को देख के कुछ याद आ रहा है क्या, तो यस सर याद तो आ रहा है हल्का हल्का सा। तो हम जो फॉर्मूला यूज करने वाले हैं वो फॉर्मूला क्या है, tau is equals to M B, tau is equals to क्या हो जाएगा बेटा, M B sine theta, yes sir. तो टाउ इज इक्वल्स टू हो जाएगा अपने पास में एम बी साइन थीटा, ठीक है। अब उसके बाद क्या हो जाएगा, आपको निकालना है क्या यहाँ से, आपको यहाँ से एम निकालना है, ठीक है। तो एम अपने पास में क्या हो जाएगा, एम अपने पास में हो जाएगा tau upon B sine theta, ठीक है। टाउ अपॉन क्या हो जाएगा, बी साइन थीटा। कोई दिक्कत वाली बात है क्या? नहीं सर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो magnetic dipole moment is equals to tau, tau का फॉर्मूला कितना है, फोर पॉइंट, वैल्यू क्या है, 4.5 10 टू द पावर माइनस टू। नीचे बी की वैल्यू क्या है सर, बी की वैल्यू तो है 0.25, और 0.25 में खास बात क्या है, 0.25 का मतलब होता है वन बाई फोर, ठीक है। तो उसको अपन ने कर दिया वन बाई फोर। तो उसके बाद साइन थीटा, तो साइन थीटा का मतलब क्या होता है, साइन थीटा का मतलब होता है साइन थर्टी, और साइन थर्टी की वैल्यू कितनी है सर, वन बाई टू, तो इसको अपन ने ऐसे कर दिया वन बाई टू। कोई दिक्कत वाली बात है क्या? नहीं सर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो हम अपने पास में क्या हो जाएगा, सुनते हुए चलना अच्छे से, यहाँ पे अपने पास 4.5 इंटू क्या हो जाएगा, आ, ये हो जाएगा अपने पास फोर, एट, ठीक है। तो 4.5 को अगर मैं 4 से मल्टीप्लाई करूंगा it will become 18, 18 to ज़ा 36, 36 10 टू द पावर माइनस टू, तो ये हो जाएगा 36 10 की पावर माइनस दो। अगर आप चाहो ना तो पॉइंट को दो दफा पीछे लेके आ जाओ तो क्या हो जाएगा 0.36, ठीक है, क्या हो जाएगा 0.36। और मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट की जो यूनिट होती है बेटा वो होती है जूल पर टेस्ला, ठीक है। मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट की जो यूनिट होती है वो क्या होती है, जूल पर टेस्ला। तो इस हिसाब से मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट का जो आंसर आएगा वो आ जाएगा 0.36 जूल पर टेस्ला के बराबर। यहां तक का फंडा पूरा क्लियर है क्या? यस सर, यहां तक का फंडा अपने को सुप्रीम तरह से क्लियर हो चुका है, कोई दिक्कत वाली बात अपने को यहां तक बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है, क्लियर। चलें क्लियर कर दें। अब आपको लेके आते हैं अपन इसके अगले वाले क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। A short bar magnet of magnetic moment given है इस दफा 0.32 joule per tesla is placed in a uniform magnetic field 0.15 tesla के बराबर, ठीक है। दो डेटा यहाँ पे ऑलरेडी गिवन है। तो पहला है मैग्नेटिक मोमेंट, ठीक है, मैग्नेटिक पोल स्ट्रेंथ नहीं है बेटा, मैग्नेटिक मोमेंट है, ठीक है। कितने का है सर? 0.32 का है, तो मतलब जूल पर टेस्ला में है, मतलब एम की वैल्यू है, ठीक है। तो 0.32 जूल पर टेस्ला, ठीक है, this is the magnetic dipole moment. उसके बाद is placed in a uniform magnetic field of 0.15 tesla. तो जो मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन है वो अपने पास में कितना है, 0.15 टेस्ला के बराबर है। क्या आपका दिमाग यहां तक चल रहा है? ऐसे चल रहा है। इज प्लेस्ड, हाँ ठीक है। If the bar is free to rotate in a plane of the field which orientation would corresponds to its stable और उसके बाद क्या है, अनस्टेबल इक्विलिब्रियम, ठीक है। तो is placed in a uniform field, ये तो पूरा क्लियर था। अब देखिए यहाँ पे थीटा इनिशियल गिवन नहीं है, ठीक है, यहाँ पे थीटा इनिशियल गिवन नहीं है, तो आप इनिशियल एंगल वो लेते हैं बाय डिफॉल्ट जो कि जीरो पोटेंशियल एनर्जी का एंगल होता है, ठीक है। अगर गिवन ना होना कि थीटा इनिशियल क्या है, तो थीटा इनिशियल आप वो वैल्यू लेके चलते हैं जो एंगल होता है फॉर जीरो पोटेंशियल एनर्जी। ये वाला आपको समझ में आ गया? यस सर। तो थीटा इनिशियल इक्वल टू कितना हो जाएगा, 90 डिग्री। अब सवाल का जो पहला पहलू है वो ये था कि स्टेबल में कब रहेगा, और अच्छा क्या निकालना आपको basically, if the bar is to rotate in a plane, ठीक है, which orientation corresponds to its stable और अनस्टेबल इक्विलिब्रियम। तो मैं आपको यहीं पे यहीं पे क्लियर कर दूं कि जब स्टेबल इक्विलिब्रियम की बात होगी तो स्टेबल आएगा नब्बे, सॉरी जीरो डिग्री पे, और अनस्टेबल इक्विलिब्रियम आएगा एट 180 डिग्री, ठीक है। ये वाला समझ में आ गया, जब एक साथ अलाइंड होगा। स्टेबल इक्विलिब्रियम आता है जब थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो डिग्री, मतलब मैग्नेटिक मोमेंट और एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड दोनों सेम लाइन पे काम कर रहे हैं, स्टेबल इक्विलिब्रियम। लेकिन अगर जस्ट उल्टा हो गया, ठीक है, अगर अनस्टेबल इक्विलिब्रियम की बात करूं तो अनस्टेबल इक्विलिब्रियम आता है जब थीटा की वैल्यू हो जाएगी 180 डिग्रीज के बराबर, ठीक है। अब पूछा what is the potential energy in each case, ठीक है। तो पहला वाला केस मैं आपको दिखाया तो पहला वाला केस, तो पहला वाला केस में ये कहा गया है कि system is in the case of stable equilibrium, ठीक है। पहले वाले में ये कहा गया है कि सिस्टम जो है ना वो आ चुका है in the condition of stable equilibrium. तो स्टेबल इक्विलिब्रियम का मतलब क्या होता है कि एंगल, देखो थीटा इनिशियल तो अपने को मालूम है कि थीटा इनिशियल कितना है, बाय डिफॉल्ट 90 डिग्री के बराबर है ना। अगर स्टेबल इक्विलिब्रियम में है तो थीटा फाइनल कितना हो जाएगा सर, जीरो डिग्री के बराबर, ठीक है। तो पोटेंशियल एनर्जी अपने पास क्या हो जाएगा, एम बी, ठीक है भाई, एग्जैक्टली वही वाले फॉर्मूले हैं जो कि इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में थे, बट जस्ट रेप्लिका टर्म से आपको रिप्लेस करना पड़ता है, इतना आपको करना चाहिए, ठीक है। तो ये अपने पास क्या हो जाएगा एम बी, और उसके बाद क्या हो जाता है cos theta initial minus cos theta final. इस बात का आप खास ख्याल रखें कि मैक्सिमम जगहों पे <clears throat> फाइनल माइनस इनिशियल होता है, लेकिन यहाँ पर इस वाले फॉर्मूले में क्या होता है, इनिशियल माइनस फाइनल होता है, ठीक है। इस बात का आप खास ख्याल रखें। तो एम कितना है अपने पास सर, एम तो 0.32 है, बी कितना है सर 0.15 है, उसके बाद कॉस थीटा इनिशियल कितना है, कॉस 90। और अब जब आप बात करें स्टेबल इक्विलिब्रियम की तो एंगल जो फाइनल है वो हो चुका है जीरो डिग्री। इसका मतलब क्या होता है कि मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट और एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड अलाइंड है सेम डायरेक्शन में, ठीक है। तो ये कॉस जीरो हो जाएगा, कॉस जीरो की वैल्यू वन होती है वैसे, ठीक है। अब जरा गौर करें भाई, 0.32 इंटू अपन जरा 15 करेंगे एक दफा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, ये इसको अपन ऐसा कर लेते हैं 32 कर लेंगे, इसको अपन 15 कर लेंगे, 10 की पावर माइनस का 4 ले लेंगे, कॉस जीरो कितना होता है, कॉस 90 कितना होता है जीरो, और कॉस जीरो कितना होता है 1, ठीक है। तो माइनस में अपना आंसर तो आने ही वाला है, कोई दिक्कत नहीं है। अब जरा 32 को 15 से मल्टीप्लाई करना है यार, तो जब 32 को अपन 10 से करेंगे 320, 320 प्लस करेंगे 160, मतलब 480 हो जाएगा, ठीक है। तो कितना हो जाएगा भाई साहब, 480 इंटू क्या हो जाएगा, 10 की पावर माइनस चार जूल हो जाएगा। क्या हो जाएगा बेटा, 480 10 की पावर क्या हो जाएगा, माइनस जूल, माइनस चार जूल, और ये माइनस में रहने वाला है, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। तो 480 ten to the power minus four joule ये रहेगा अपने पास में आंसर, ठीक है। क्या आ गया भाई साहब, क्लियर हो गया। 480 टेन टू दी पावर कितना हो चुका है बेटा, ये हो चुका है 480 ten to the power minus four joule. कोई दिक्कत वाली बात नहीं है सर, इतना पूरा फंडा क्लियर हो चुका है। चलें फिर बढ़िया आगे बढ़ें। यस सर, तो यू अपने पास में आ चुका है minus forty ten to the power minus चार जूल, ठीक है। अब जरा अपन फोकस करते हैं इसके दूसरे सिनेरियो के ऊपर। Sir what is the second scenario? तो सेकंड सिनेरियो में ये कहा है कि भाई साहब अनस्टेबल है यार, अनस्टेबल है। तो अनस्टेबल देखो भैया, अपन एक बात तो हम जानते हैं कि यार थीटा इनिशियल गिवन नहीं था तो by default you have to choose the angle जिस पर पोटेंशियल एनर्जी स्वयं जीरो हो जाए, ठीक है। तो वो एंगल जीरो नहीं होता, वो एंगल 90 डिग्री होता है। इसमें कई लोग गलती कर बैठते हैं, इसलिए मैं ध्यान दिलवा रहा हूँ आपको कि बाय डिफॉल्ट अगर गिवन नहीं होना तो theta initial has to be taken as that orientation angle जिस पर पोटेंशियल एनर्जी स्वयं जीरो हो जाए, वो हो जाती है थीटा जब 90 डिग्री के बराबर होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे बात की जा रही है अनस्टेबल की, तो अनस्टेबल हो जाएगा जब फाइनल एंगल 180 हो जाए, ठीक है। तो U is equals to M B और क्या कहा मैंने, कॉस थीटा इनिशियल माइनस का कॉस होता है थीटा फाइनल। अब जरा ध्यान देंगे, M B cos theta initial मतलब कॉस 90 और माइनस हो जाएगा क्या, कॉस 180। कॉस 180 स्वयं माइनस वन होता है, तो u is equal to क्या हो जाएगा, प्लस का एम बी हो जाएगा। कैसे पता भाई, जीरो में से माइनस करेंगे माइनस वन तो प्लस वन होगा ना, तो एम बी इंटू वन तो एम बी हो जाएगा। तो भाई साहब ये था माइनस एम बी के बराबर, आप देख रहे हैं ये था माइनस एम बी के बराबर, तो ये हो जाएगा सेम वैल्यू लेकिन प्लस में, तो 480 eighty into ten to the power minus का चार जूल आया है, क्या बात है। तो जल्दी आप इसका स्क्रीनशॉट लेंगे, फिर आपको इसके अगले वाले सवाल की तरफ ले करके चलते हैं। बताएँ क्या आपके दिमाग में यहाँ तक का फंडा सुप्रीमली क्लियर हो चुका है? यस सर, सुप्रीमली क्लियर हो चुका है। चलें आगे बढ़ें। यस सर, आगे बढ़ते हैं। चलिए question number two is all done for you. अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर थ्री के ऊपर। A closely wound solenoid of 800 turns and area of cross section भी साक्षात गिवन है, carries a current of current भी गिवन है तीन ampere. Explain the sense in which the solenoid acts like a bar magnet. भाई solenoid acts like a bar magnet because solenoid की जो मैग्नेटिक फील्ड का जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होती हैं वो बिल्कुल रिजेंबल करती हैं as that of the magnetic field due to a bar magnet. ठीक है, तो मैं इस चीज को जरा कर दूं अंडरलाइन, मैं जरा इस चीज को कर दूं अंडरलाइन कि यहां पे क्या लिखा था कि explain the sense in which the solenoid acts like a bar magnet. तो इसका आंसर सुनने को आप हो जाओ रेडी। इसका आंसर ये है, न्यूमेरिकल पार्ट तो अभी कर दूंगा मैं सॉल्व, ठीक है, लेकिन यहां पे आंसर क्या है कि the solenoid acts like a, अच्छा नॉर्मल सोलेनॉइड नहीं, करंट, अरे रे रे रे, नॉर्मल सोलेनॉइड सोलेनॉइड नहीं, करंट कैरिंग सोलेनॉइड, ठीक है। The current carrying solenoid, the current carrying, ऐसा सोलेनॉइड जिसमें करंट है, तो the current carrying solenoid acts like a bar magnet, a current carrying solenoid acts like a bar magnet just because, just because the magnetic field lines, just because the magnetic field lines produced, just because the magnetic field lines produced due to a bar magnet, ठीक है, produced due to a bar magnet, produced due to a bar magnet resembles, मतलब दिखती हैं एक जैसी, जैसे जुड़वा बहनें, resembles the field lines due to a current carrying solenoid, ठीक है, resembles the field lines Due to current carrying solenoid, due to a current carrying solenoid. तो मैं चाहूंगा कि भाई साहब पहले तो आप इतनी सी चीज़ का स्क्रीनशॉट लें, ठीक है, उसके बाद फिर आपको जो उसका प्रॉपर न्यूमेरिकल वाला पार्ट है उसके ऊपर लेकर के आता हूँ भाई, ठीक है, इसके ऊपर लेकर के आता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर भी क्या होता है कि सोलेनॉइड में भी एक्सिस पर ही मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो रही है और और वो जो बार मैग्नेट है वहाँ पर भी एक्सिस पर ही मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो रही है। ज़रा गौर फरमाए तो आएगा ना समझ, <clears throat> ज़रा गौर फरमाए तो आएगा समझ, ठीक है। तो this is the bar magnet, you know, ये तुम्हारे पास में क्या है, बार मैग्नेट है। मैं इसको भी लिख दूं क्या कि फील्ड लाइंस आर एक्सियल, एक तो ये वाला पॉइंट हो गया, ठीक है। इसके साथ में आप एक पॉइंट और ऐड कर देंगे तो मजे आ जाएगा। वो पॉइंट ये है कि द फील्ड लाइंस, जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होती हैं, the field lines are axial in both the cases, ठीक है। करंट कैरिंग सोलेनॉइड में भी और एक बार मैग्नेट में भी एक्सिस से ही निकलती है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, ठीक है। तो इसको अपन बहुत ही उम्दा तरह से इसको अपन नाम देते हैं थोड़ा सा नॉर्थ और साउथ का, ठीक है। इसको अपन ने नाम दे दिया है चलो नॉर्थ, और इसको अपन ने नाम दे दिया चलो साउथ, ठीक है। तो होता क्या है, नॉर्थ से निकलती हैं फील्ड लाइन, साउथ में जाती हैं। अगर आप समझ रहे हैं मेरी बात तो आपको आएगा समझ में कि यहाँ पे क्या है, नॉर्थ से निकलती हैं फील्ड लाइन्स, है ना, और क्या है साउथ में घुस जाती हैं, तो कुछ इस तरह ऐसे आती हैं फिर, ठीक है। तो आप समझ पा रही हैं मेरे ख्याल से, ये रहेगा, ठीक है। तो फिर ऐसे निकल जाएगी, फिर ऐसे आ जाएगी। और मज़े की बात क्या है कि क्लोज लूप फॉर्म करती हैं, ठीक है। ये जो है ना क्लोज लूप फॉर्म करती हैं। और आप ये समझ में आ गया, ठीक है। अब ऐसा ही कुछ होता है करंट कैरिंग सोलेनॉइड की वजह से भी, ठीक है। ऐसा ही कुछ होता है करंट कैरिंग सोलेनॉइड की वजह से भी मैग्नेटिक फील्ड का पैटर्न। ये अपने पास में एक सोलेनॉइड है, ये रहा हमारे पास में एक सोलेनॉइड, ठीक है। और इसमें से क्या पास कर रहा है, इसमें से करंट पास कर रहा है, ठीक है। इसमें से क्या पास कर रहा है सर, इसमें से करंट पास कर रहा है। और खूबसूरती देखिएगा ज़रा इसकी, इसकी जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है, आय हाय गजब, ऐसी ही बनती हैं, ठीक है, एग्जैक्टली ऐसी ही बनती हैं जैसे कि एक बार मैग्नेट की बन रही थी, एग्जैक्टली ऐसी ही बनती हैं जैसे कि एक बार मैग्नेट की बन रही थी। समझ में आई कुछ बात, ठीक है। तो यहाँ पे आप ऐसे दिखा दीजिए, कोई दिक्कत थोड़ी है, अपना ही कार्यक्रम है पूरा, ठीक है। ये रहेगा तुम्हारे पास। तो ये रिजेंबल कर जाती हैं, इसलिए ऐसा कहा गया था, और कोई रीजन नहीं था, ठीक है। क्या आपके दिमाग में ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो गया? क्या आपके दिमाग में ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो गया? यस सर, सुप्रीम तरह से क्लियर हो गया, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है सर, ठीक है। चले ये वाला हो गया। अब जरा आ जाओ उसके न्यूमेरिकल वाले पार्ट के ऊपर। तो क्या कहा गया, a closely wound solenoid of 800 turns की बात करी गई है, मतलब एन की वैल्यू कितनी है सर, 800 है। 800 टर्न्स की बात करी गई है सर, मतलब एन की वैल्यू कितनी है सर, 800 है।
अब क्या, क्या, क्या कहा गया, and area of cross section है 2.5 10 की पावर माइनस चार, तो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है 2.5 और 10 की पावर क्या है माइनस का 4 और मीटर का स्क्वायर, ठीक है। यस सर, ये वाला फंडा भी पूरा क्लियर है। Carries a current of 3 ampere है सर, इसका मतलब करंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी सर, करंट की वैल्यू हो जाएगी, करंट की वैल्यू हो जाएगी सर 3 एम्पियर, ठीक है। यस सर, ये वाला फंडा भी पूरा क्लियर है। अब कहा जा रहा है एक्सप्लेन द सेंस, हाँ ये तो हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे क्या निकालना है, what is the associated magnetic moment निकालना है। बहुत ही चुपके से लिखा हुआ है लेकिन अति इंपॉर्टेंट चीज। तो मैग्नेटिक मोमेंट निकालना है, तो सर मैग्नेटिक मोमेंट निकालने के लिए आप जानते हैं फॉर्मूला क्या होता है, ठीक है। मैंने करवाया था निया, याद आया तुम्हें कुछ निया के बारे में, कुछ तुम्हें याद है सर? निया के बारे में तो सब याद है, ठीक है। तो m का फॉर्मूला क्या होता है, निया, m is equals to N I A होता है, m is equals to क्या होता है, n into I into A होता है, ठीक है। अब जरा गौर करेंगे अपन, सारी वैल्यूज को पुट करेंगे अपन, तो n की वैल्यू कितनी है सर, n की वैल्यू तो 800 है सर। उसके बाद भाई I की वैल्यू कितनी है यार, तो I की वैल्यू 3 है सर। उसके बाद एरिया मालूम है क्या सर, एरिया बिल्कुल मालूम है, 2.5 10 की पावर माइनस चार, ठीक है। 2.5 के बाद क्या लिखा है सर, 10 की पावर लिखा हुआ है माइनस चार, ठीक है। अब एक काम करें अपन, एट थ्री ज़ा कितना है, एक काम कर नंबर नंबर खेल ले पहले, एट थ्री ज़ा करेंगे तो 24, ठीक है, एट थ्री ज़ा करेंगे तो 24, बगल में आएगा 2.5, और ये दो जीरो कहाँ गया सर, वहाँ चिपक गया 10 की पावर माइनस दो में, ठीक है। 10 की पावर में कहाँ चिपक गया, माइनस दो हो गया, कोई दिक्कत नहीं है सर। तो देयरफॉर जो मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट अब आपके सामने प्रस्तुत होगा वो क्या हो जाएगा, जरा गौर करते हुए चलेंगे। 24 को जरा 2.5 से मल्टीप्लाई करना यार, तो 48, 48 और 12 करेंगे 60, ठीक है। तो 60 into ten to the power कितना है, माइनस टू, सिक्सटी इंटू क्या है, 10 की पावर माइनस दो, पॉइंट को दो दफा अपन खींच लेंगे पीछे की तरफ तो क्या हो जाएगा सर, 0.6 हो जाएगा। और इसकी यूनिट क्या होती है सर, एम्पियर मीटर स्क्वायर होती है। कैसे भाई, एन तो नंबर ऑफ टर्न्स उसको छोड़ दो भाई, सुनना, अगर मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन अपन निकालते हैं ना सोलेनॉइड में मुन्नी वाला फॉर्मूला, तो म्यू नॉट एन आई में जो एन है वो number of turns per unit length है, तो उसकी यूनिट होती है पर मीटर। लेकिन यहाँ पे निया वाले फॉर्मूले में जो एन है वो टोटल नंबर ऑफ टर्न्स है, तो just a number, just a number, तो यूनिटलेस। आई का मतलब एम्पियर, एरिया का मतलब मीटर स्क्वायर, तो एम्पियर मीटर स्क्वायर, ठीक है। तो बड़ी ही खूबसूरती के साथ इसकी जो यूनिट हो जाएगी वो हो जाएगी एम्पियर मीटर स्क्वायर। मैं चाहूंगा कि आप जल्दी से जल्दी इसका स्क्रीनशॉट ले लें, मैं चाहूंगा कि आप जल्दी से जल्दी इसका स्क्रीनशॉट ले लें और मुझे बताएं कोई तकलीफ तो नहीं। नहीं सर, पूरा फंडा क्लियर है, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन हो चुका है एकदम डन डना डन डन। अब आपको लेकर के आता हूं क्वेश्चन नंबर 4 के ऊपर, ठीक है। इसमें रेफरेंस है जस्ट पिछले क्वेश्चन का, तो मैं चाहूंगा एक दफा आप इस सवाल को देख लें, अपने हिसाब से सॉल्व करके देखें, जो भी आपका आंसर आ जाए वो बहुत ही अच्छे से कमेंट सेक्शन में जाकर के आप सारी बातें मुझ तक पहुंचा सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे जो भी आपका आंसर आएगा आप असली नाम के साथ लिखना, ठीक है, असली नाम, उसके बाद जो आंसर सही हुआ तो बढ़िया, गलत हुआ तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं भाई, मैं सॉल्व करूंगा ना, क्या टेंशन तुमको, लेकिन एक बार सेल्फ ट्राई तो बनता है, ठीक है। जल्दी सेल्फ ट्राई कीजिएगा, फिर अपन इसमें आगे बढ़ते हैं।
चले फिर, बहुत बढ़िया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो अब जरा इस वाले क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करते हैं हम स्वयं, ठीक है। तो क्या लिखा हुआ है, if the solenoid in the previous question, ठीक है, previous question is free to turn about the vertical direction, ऐसे वर्टिकल डायरेक्शन में टर्न करेगी, ठीक है, और हॉरिजॉन्टल मैग्नेटिक फील्ड है कितने का, 0.25 टेस्ला का। एक बार जरा समझते हुए चलना, प्रीवियस वाले क्वेश्चन में हमने जब पूरा सॉल्व किया था ना, तो मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट की जो वैल्यू है वो आ गई थी 0.6 के बराबर। किसके बराबर आ गई थी सर, 0.6 के बराबर। तो यही तो खूबसूरती है इस क्वेश्चन की, इसमें कहा गया है कि भाई प्रीवियस वाले क्वेश्चन से उठा लो मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट, तो वो 0.6 जूल पर टेस्ला आ चुका है, बहुत ही शानदार, ठीक है। उसके बाद क्या है, uniform horizontal, horizontal magnetic field है कितने की, 0.25 टेस्ला की है। तो मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन कितना आएगा सर, सर 0.25 टेस्ला का है, बहुत बढ़िया, उम्दा, शानदार। उसके बाद क्या है, what is the magnitude of the torque on the solenoid when it axis makes an angle of six, uh, thirty degree with the direction of the applied field, ठीक है। अब जरा गौर फरमाएंगे आप तो मजा आएगा इसमें, ठीक। जैसे मान लेते हैं अपन इसमें कुछ इस तरह से तुम्हारे पास एक डाइपोल है, ठीक है, कुछ इस तरह से तुम्हारे पास में क्या है, डाइपोल है, और उसके बाद क्या हो रहा है कि भाई साहब ये इसकी अपनी अपनी पोल स्ट्रेंथ होगी, तो इसकी पोल स्ट्रेंथ ये, इसकी पोल स्ट्रेंथ ये अपन ने मान ली, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अब क्या है कि मैग्नेटिक फील्ड यहाँ से काम करना शुरू कर रही है, ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड यहाँ से काम कर रही है कुछ इस तरह ऐसे काम कर रही है, यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड इस तरफ जा रही है, ठीक है, और यहाँ पर <clears throat> मैग्नेटिक फील्ड जो है वो इस तरफ जा रही है, ठीक है। अब जरा गौर करते हुए चलना अच्छे से, डाइपोल का सेंटर है और इस तरफ जा रहा होगा मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट, बोलो हाँ कि ना, यस सर क्लियर है। और यहाँ पे इस तरफ जा रहा है तुम्हारे पास में क्या, मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन, ये वाली बात भी सही है। अब इन दोनों के बीच में जो एंगल बन रहा होगा ना, इस एंगल की वैल्यू होगी सर कितनी, 30 डिग्रीज। इस एंगल की वैल्यू कितनी होगी सर, 30 डिग्रीज का एंगल है, ठीक है। इस सवाल में गिवन था, ये सवाल में ही गिवन था कि डाइपोल मोमेंट और मैग्नेटिक फील्ड इंडक्शन के बीच का जो एंगल है वो 30 डिग्री के बराबर है, ठीक है, ये गिवन था। अरे कहा था ना कि एक्सिस ऑफ द डाइपोल, मतलब डाइपोल मोमेंट उस तरफ ही काम करता है। तो यहाँ पे आपको निकालना क्या था, यहाँ पे निकालना है find the magnitude of the torque. क्या पूछा हुआ है, what is the magnitude of the torque, what is the magnitude of the torque. तो भाई टॉर्क निकालने का बेसिक फॉर्मूला क्या होता है सर, तो टॉर्क निकालने का बेसिक फॉर्मूला वाइज चलते हैं ना पहले तो। अगर अपन फॉर्मूला वाइज चेक करेंगे तो टॉर्क निकालने का बेसिक फॉर्मूला होता है sir M B sine theta. Torque निकालने का जो बेसिक फॉर्मूला होता है वो क्या होता है sir, M B sine theta, ठीक है। तो देयरफॉर अब जब मैं सारी वैल्यूज को पुट करूंगा तो एम मेरे पास कितना आ चुका है सर, एम मेरे पास में आ चुका है 0.6 के बराबर, ठीक है। उसके बाद बी मेरे पास में कितना आ चुका है सर, 0.25, मतलब 1/4 के बराबर, ठीक है। उसके बाद कितना हो जाएगा सर, साइन थीटा, थीटा की वैल्यू कितनी है सर, 30 डिग्री के बराबर है। बोलो यहां तक का फंडा पूरा क्लियर है सर, सुप्रीमली क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो टाउ इज इक्वल्स टू कितना हो जाएगा मेरे पास में, ये 0.6 इंटू क्या हो जाएगा सर, ये हो जाएगा 0.25 इंटू क्या हो जाएगा सर, साइन थर्टी। साइन थर्टी कितना होता है सर, 1/2 के बराबर होता है, ठीक है। अब जरा गौर फरमाते हुए चलना, पहली भाई पहली फुर्सत में 0.6 का आधा कर लेना, ठीक है, तो कितना हो जाएगा 0.3 हो जाएगा। 0.6 का आधा करेंगे तो 0.3 हो जाएगा और 0.25 को बेहिचक छोड़ दीजिएगा बिकॉज ये बाद में काम आएगा। 0.3 को अगर मैंने ऐसे लिख दिया तुम बुरा मानोगे क्या? छोटी मोटी बातों पे बुरा ना माना करो, ठीक है। तो 0.300 हो जाएगा, इसको 0.25 से मल्टीप्लाई करना मतलब वन बाई फोर, ठीक है, तो वन मतलब इसका वन फोर्थ पार्ट निकाल ले, तो इसका आधा कितना होता है 150 और उसका आधा कितना हो जाएगा 75, तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो 0.075 newton metre, this is going to be the answer for the torque. मेरे ख्याल से ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो गया होगा। मैं चाहूंगा जल्दी से जल्दी आप इसका स्क्रीनशॉट लेंगे तुरंत से पहले, आय हाय गजब, जल्दी इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। 3 2 1 ready go, super clear, super done, yes sir clear. चलें आपको अब लेके चलते हैं इससे आगे, ठीक है। Question number 4 is all done for you. चलें भैया अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 5 के ऊपर। A bar magnet of magnetic moment 1.5 joule per tesla, 1.5 joule per tesla, इसका मतलब क्या है, M की वैल्यू है 1.5 जूल अपॉन टेस्ला, सही है ना? Yes sir clear. Lies aligned with the direction of the uniform magnetic field, ठीक है, मतलब इनिशियली मैग्नेटिक फील्ड के साथ में अलाइंड है, तो मैग्नेटिक फील्ड कितना है 0.22, तो मैग्नेटिक फील्ड कितना है सर 0.22 टेस्ला। और सवाल में कहा गया है कि इनिशियली अगर चेक किया जाए तो फिर मैग्नेटिक डाइपोल और एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड दोनों अलाइंड थे, मतलब दोनों सेम डायरेक्शन में काम कर रहे थे। जब दोनों के दोनों सेम डायरेक्शन में काम कर रहे होंगे, इसका मतलब उसके बीच में जो एंगल है वो कितना हो जाएगा, इनिशियली, इनिशियली एंगल जो है वो हो जाएगा 0 डिग्री के बराबर, ठीक है। यस सर, ये वाला फंडा पूरा क्लियर है। नाउ अब कहानी में जरा सा ट्विस्ट आया है। What is the amount of work required by an external torque to turn the magnet so as to align its magnetic moment? पहला नॉर्मल टू द फील्ड, दूसरा opposite to the field direction, ठीक है। तो भाई, अ, अमाउंट ऑफ वर्क डन पूछा, मतलब बेसिकली पोटेंशियल एनर्जी की रिक्वायरमेंट है, ठीक है। पोटेंशियल एनर्जी आप निकाल दोगे, अमाउंट ऑफ वर्क डन निकल जाएगा। सिस्टम पे अगर आपने कुछ भी वर्क करा है तो वही वर्क सिस्टम के अंदर स्टोर हो जाता है उसकी एनर्जी के फॉर्म में। तो जब कहते हैं कि भैया वर्क निकाल दो, तो आप अलग से वर्क का फॉर्मूला मत ढूंढा करिए, आप ये समझा करिए कि वर्क ही एनर्जी, एनर्जी वर्क है। तो एक काम करो ना, अगर वर्क पूछा है तो बेटा पोटेंशियल एनर्जी निकाल दो, इससे क्या घबराना। तो भाई अब पहली बात तो क्या है कि पहले आपने उसको अलाइन कर दिया है नॉर्मल टू द फील्ड, ठीक है। पहले आपने उसको अलाइन कर दिया है, ए वाला केस है कि अब आप उसको बोल रहे हो कि भैया हम तो अलाइन कर देंगे तुमको नॉर्मल टू द फील्ड, ठीक है। मतलब डाइपोल मोमेंट मान ले राइट में जा रहा है और फील्ड ऊपर की तरफ जा रही है, तो फाइनल एंगल आप कितना करना चाह रहे हो सर, 90 डिग्री हम करना चाह रहे हैं, ठीक है। तो what is the amount of work done, तो निकाल दो पोटेंशियल एनर्जी। फॉर्मूला क्या होता है सर, एम बी, उसके बाद ये एक लौता ऐसा फॉर्मूला है जहां पे फाइनल माइनस इनिशियल नहीं करते, यहाँ पे इनिशियल माइनस फाइनल करा जाता है। समझ गए? यस सर समझ गए, बिल्कुल खूबसूरती के साथ समझ गए सर। एम कितना अपने पास 1.5, बी कितना अपने पास सर 2.2, उसके बाद कॉस थीटा इनिशियल कितना है सर कॉस 0, और कॉस थीटा फाइनल कितना है सर, कॉस नब्बे। कॉस नब्बे की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है, और कॉस जीरो की वैल्यू क्या होती है, वन होती है। तो इसको क्या मैं ऐसे कर सकता हूँ क्या, अगर अच्छा 1.5 था और 0.22 था क्या, अरे रे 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 0.22 था भाई, 0.22, अभी यहाँ पे पूरा खेल खराब हो जाता। ये था सर 0.22, ठीक है। तो एक काम करूँ क्या मैं, 15 कर दिया इसको मैंने, इसको मैंने 22 कर दिया, 10 की पावर माइनस तीन कर दिया, इसको 1 माइनस जीरो कर दिया, समझ गए। <clears throat> एक पॉइंट यहाँ से आगे बढ़ा दिया, दो पॉइंट वहाँ से आगे बढ़ा दिए, तो इन टोटल मैंने पॉइंट्स को तीन बार उचका दिया और आगे की तरफ उचका दिया, तो ten to the power minus three आ जाएगा। अगर मैं उचकाता पीछे की तरफ तो प्लस थ्री हो जाता, ठीक है, समझ गए? यस सर, बखूबी समझ गए, ठीक है। अब एक काम करेंगे, पंद्रह को जरा बाईस से मल्टीप्लाई करना यार, ठीक है। पंद्रह को अपन जैसे ही बाईस से मल्टीप्लाई करेंगे तो या बाईस को कर ले पंद्रह से, तो कितना हो जाएगा दो सौ, <clears throat> दो सौ दस और दो सौ बीस और एक सौ दस, मतलब कितना तीन सौ तीस हो जाएगा, ठीक है। तीन सौ तीस, तीन सौ तीस, तीन सौ तीस, तो तीन सौ तीस इंटू क्या हो जाएगा सर, दस की पावर माइनस तीन, और ये जूल्स में आएगा आंसर। अब मैं अगर पॉइंट को तीन दफा पीछे लेकर के आ जाऊंगा तो zero point three three joule is the answer. क्या आपके दिमाग में ये वाला फंडा सुप्रीम तरह से बैठ गया? बताएं कि आप लोग का आंसर ऐसे आ रहा है क्या, जीरो पॉइंट थ्री थ्री आ रहा है क्या, जल्दी बताओ। पक्का कोई दिक्कत नहीं है सर? यस सर। अब इसका <clears throat> जो दूसरा वाला केस है उसको जरा देख लिया जाए, ठीक है। तो दूसरे वाले केस में कहा गया opposite to the field direction, ठीक है भाई। जब पहले वाले केस की बात करें ना normal to the field direction, इसका मतलब थीटा फाइनल कितना हो चुका था, नब्बे डिग्री। अब इस बार कह रहे हैं opposite to the field direction, तो जब opposite to the field direction है इसका मतलब थीटा फाइनल की वैल्यू कितनी हो चुकी है सर, एक सौ अस्सी डिग्री हो चुकी है। यहाँ तक का फंडा पूरा clear? Yes sir, supreme clear, ठीक है। चलें अब जरा अपन यहाँ पे आते हैं, शुरुआत दें इस चीज को पूरा। तो इसका जो बी वाला पार्ट है, तो बी वाले पार्ट में कहा जा रहा है कि भैया एकदम ऑपोजिट ही मार देंगे इसको अपन। तो u is equal to कितना हो जाएगा, एम बी, उसके बाद cos theta initial, what is cos theta initial sir, cos zero, उसके बाद माइनस कर देंगे cos theta final, what is cos theta final sir, cos theta final is cos one eighty basically हो जाएगा, ठीक है। तो u is equals to क्या हो जाएगा, एम बी, उसके बाद cos जीरो की वैल्यू क्या होती है सर, वन होती है, और cos वन एटी की वैल्यू क्या होती है, <clears throat> सो एम माइनस वन होती है, ठीक है। अब उसके बाद जैसे अपन इसको सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, एम बी इंटू क्या हो जाएगा, one plus one basically twice of M B हो जाएगा, ठीक है। अब जरा गौर करना, क्या हम एम बी निकाल चुके हैं पहले से? यस सर, एब्सोल्युटली निकाल चुके हैं। जीरो पॉइंट थ्री थ्री था, ठीक है, जीरो पॉइंट थ्री थ्री जूल्स आ गया था, और इसका डबल करना पड़ेगा तो इवेंचुअली अपने पास में आंसर कितना आ जाएगा sir, zero point six six joule. It's as simple as that, ठीक है। ये वाले का भी आंसर आ गया और ये पहले वाले का भी आंसर आ चुका था। तो जल्दी इसका स्क्रीनशॉट लो बेटा, पूरा इत्मीनान से बताते हुए चल रहा हूं, मेरे ख्याल से आपको यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं आ रही होगी, आने भी नहीं दूंगा। क्लियर है? यस सर, क्लियर है, एब्सोल्युटली क्लियर है सर, ठीक है। चलें आगे बढ़े बेटा आप।
अच्छा एक और चीज़ है, what is the torque on the magnet in the case 1 and 2, what is the torque, torque भी तो निकालना है। अच्छा ये ए के ही दोनों पार्ट्स थे क्या, एक सेकेंड इसको ज़रा फिर ऐसे लिखना पड़ेगा। ये ए का फर्स्ट वाला पार्ट था और ये ए का ही जो है वो सेकंड वाला पार्ट था, ये ए का ही सेकंड वाला पार्ट था, ठीक है। तो अपन को यहाँ से टॉर्क निकालना है तो टॉर्क भी अपन निकाल देते हैं। तो टॉर्क निकालने के लिए क्या क्या पूछा हुआ है, what is the torque in the cases 1 and 2, ठीक है। तो केस 1 का टॉर्क अपन निकाल देते हैं पहले, यहाँ पे अलग कलर के पेन से करते हैं, ये बी, बी का फर्स्ट वाला केस करते हैं। तो टाउ is equals to क्या हो जाएगा, एम बी साइन थीटा, ठीक है। टाउ is equals to क्या हो जाएगा, एम बी साइन थीटा। भाई अपन जानते हैं कि एम बी की वैल्यू कितनी है सर, एम बी की वैल्यू है 0.33, ठीक है। और उसके बाद जैसे कि हम जानते हैं कि जो पहला वाला केस है, ठीक है, तो पहले वाले केस में अगर हम चेक करें तो अपने पास एंगल कितना है, पहले वाले केस में एंगल वाज नॉर्मल टू, मतलब सॉरी पहले वाले केस में अलाइन हो चुका था ना, तो जब अलाइन हो चुका था तो अपने पास में जो एंगल आएगा वो आ जाएगा साइन, अलाइन हो चुका था क्या, तो ये साइन ज़ीरो आ जाएगा क्या, ठीक है, यस सर, साइन ज़ीरो आ जाएगा, ठीक है। तो पहले वाले केस में तो जो टॉर्क है वो तुम्हारे पास में ज़ीरो ही बन जाएगा, जो फर्स्ट वाला केस है उसका जो टॉर्क है वो तुम्हारे केस में ज़ीरो ही बन जाएगा। क्लियर है यार। इनिशियल एंगल जो था ना, इनिशियल एंगल यहाँ पे 90 डिग्री था, ठीक है, इनिशियल एंगल 90 डिग्री था। वो तो कहा गया था कि मतलब देखो पहले वाले केस का मतलब ए वाला जो केस है ना, ए वाला जो केस है इसमें कहा गया कि टॉर्क निकालना है फर्स्ट केस में। तो फर्स्ट केस का मतलब क्या है कि जब अलाइनमेंट 90 डिग्री पे हो गया था, ठीक है, तो अलाइनमेंट जो 0 डिग्री वाला है ना वो तो सवाल के स्टार्टिंग में देके रखा हुआ था कि भैया जब हमने सवाल को शुरुआत दी ना तब अलाइन था। उसके बाद जो केस 1 बनाया उसमें 90 डिग्री है और जो केस 2 बनाया उसमें 180 डिग्री है, ये वाला मसला था यार, ठीक है। तो यहाँ पे साइन 90 आ जाएगा और साइन 90 कितना होता है 1, तो 0.33 न्यूटन मीटर, मुझे माफ करना, ये एक हल्का सा मसला था, ठीक है। यहाँ तक का फंडा पूरा क्लियर है। मैं चाहूंगा अब तुम इसका स्क्रीनशॉट ले लो। अब ये एकदम सटीक आंसर आ चुका है पहले वाले केस का, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात, बात नहीं है, ठीक है सर। अब दूसरे वाले केस की बात कर लेते हैं। तो दूसरे वाले केस में जो एंगल ऑफ ओरिएंटेशन है वो है 180 डिग्री का, हाँ कि ना, यस सर। दूसरे वाले केस की बात करेंगे, यहीं पे कहता हूं मैं इस चीज को भी, ठीक है। <clears throat> बी का दूसरा वाला पार्ट है, ठीक है। तो टाउ इज इक्वल्स टू कितना है एम बी, उसके बाद कितना हो जाएगा साइन ऑफ 180 डिग्री, ठीक है। और जरा गौर करते हुए चलना, एम बी अपन निकाल चुके हैं 0.33 आ चुका था और साइन 180 होता है 0, तो यहाँ से टॉर्क जो आ जाएगा तुम्हारे पास वो आ जाएगा 0 न्यूटन मीटर, ठीक है। Newton metre is going to be the unit of torque, ठीक है। मेरे ख्याल से ये वाला फंड आप लोग के दिमाग में सुप्रीम तरह से क्लियर हो चुका होगा, कोई दिक्कत तो नहीं है सर। यहां तक का फंडा पूरा क्लियर है, आगे बढ़ा जाए, यस सर आगे बढ़ा जाए, ठीक है। चले अब आ जाओ बेटा, हाँ अब इसके पूरे पार्ट्स हो चुके हैं सर, ए और बी दोनों पार्ट्स हो चुके हैं। अब आते हैं अपन इसके अगले वाले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखना शुरू करो। A closely wound solenoid of दो सौ, दो हज़ार turns and area of cross section भी गिवन है। तो भाई बस गिवन पकड़ो आगे बढ़ो। तो यहाँ पे जो नंबर ऑफ टर्न्स तुम्हारे पास गिवन है वो दो सौ नहीं है, दो हज़ार टर्न्स हैं, ठीक है sir, okay. And area of cross section कितना है अपने पास, देखो भाई जो चीजें अपन नोट कर रहे हैं, ये दो हज़ार टर्न्स और एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है तुम्हारे पास one point six ten to the power minus four, ठीक है। क्या लिखा हुआ है बेटा एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन में, वन पॉइंट सिक्स और इनटू क्या हो जाएगा दस की पावर माइनस चार, और एब्सोल्युटली मीटर स्क्वायर में ही गिवन है, मतलब there is no need to convert. अगर सेंटीमीटर स्क्वायर होता तो भाई फिर अपन उसको वैसे के वैसे लेके नहीं चल पाते, क्योंकि फिर वो centimetre square is the CGS unit of area और हमें खेलना होता है एसआई यूनिट में। एसआई यूनिट क्या होती है, मीटर स्क्वायर होएगी, ठीक है। एरिया वाला फंडा पूरा डन है। उसके बाद करंट कितना है इसमें, चार एम्पियर है। Current is basically four amps. Okay sir, is suspended through its center allowing it, allow, allowing it to turn in a horizontal plane, ठीक है भाई। ये चलेगा, एक सोलेनॉइड है, ये अब टर्न होने वाला है किसमें, एक हॉरिजॉन्टल प्लेन के अंदर। बढ़िया। What is the magnetic moment associated with the solenoid? तो पहली फुर्सत में तो पहले ए वाला पार्ट निकाल दो। What is the magnetic moment, भाई तुम भी जानते हो फॉर्मूला क्या होता है, निया, ये तुम लोग भूलोगे नहीं ना। M is equals to क्या होता है, निया। अगर तुम लोगों को समझ में आ रहा है तो कमेंट सेक्शन में लिखते हुए चलना, hashtag M is equals to निया, ठीक है। और इसमें एम का मतलब क्या होता है, एम का मतलब होता है मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट, एन का मतलब होता है total number of turns, I current है, A area of cross section है। तो एन को जरा भर दो यहाँ पे, तो दो दस की पावर तीन, दो हजार था ना, आई को जरा भर दो चार, और एरिया को जरा भर देना तो कितना हो जाएगा वन पॉइंट सिक्स दस की पावर माइनस का चार। कोई दिक्कत वाली बात है क्या सर? नहीं सर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो कितना हो जाएगा आठ, दो चार आठ हो जाएगा, आठ इंटू क्या हो जाएगा वन पॉइंट सिक्स, ठीक है, और इंटू क्या हो जाएगा दस की पावर माइनस वन। मेरे ख्याल से यहाँ तक का फंडा पूरा क्लियर है, कोई दिक्कत तुमको नहीं आ रही होगी ना। आठ हो गया, आठ वन पॉइंट सिक्स हो गया, दस की पावर माइनस एक हो गया। तो एक काम करें अपन इसके साथ जरा पॉइंट को आगे बढ़ाओ ना यार, तो एट इंटू सोलह इंटू दस की पावर माइनस दो, ठीक है। तो m is equals to भाई सोलह को जरा आठ से, आठ को जरा सोलह से मल्टीप्लाई करना एक बार, तो अस्सी, फिर एक सौ बीस तक पहुंच जाएंगे, फिर एक सौ अट्ठाईस हो जाएगा, ठीक है। तो वन ट्वेंटी एट हो जाएगा और दस की पावर माइनस दो आता रहेगा। तो m को आप ऐसे कर सकते हो ना, दो दफा पॉइंट को पीछे लेके आ जाओ तो वन पॉइंट टू एट हो जाएगा, ठीक है। और मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट की यूनिट क्या होती है सर, एम्पियर मीटर स्क्वायर। देखो तो n क्या है, सिर्फ नंबर ऑफ टर्न्स है, छोड़ दो उसे, कोई यूनिट नहीं इसके पास, एम्पियर है और ये मीटर स्क्वायर है, तो एम्पियर मीटर स्क्वायर। तो ये अपने पास में m आ जाएगा one point two eight ampere metre square. पक्का आ गया समझ में, one point two eight ampere metre square. अब जरा इस कहानी में आगे बढ़ा जाए, ठीक है।
What is the force and torque on the solenoid if the uniform horizontal field of this much is set up at an angle of 30 degrees with the axis of the solenoid? ठीक है, तो एंगल बन रहा है। अब ये पूछा what is the force and what is the torque, तो भाई फोर्स की वैल्यू तो जीरो हो जाएगी। क्यों? बिकॉज जब भी टॉर्क, इस पर टॉर्क तो काम करने वाला है, जरा गौर करते हुए चलना। यहाँ पे ऐसे मान ले एक सोलेनॉइड है, अरे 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 भाई इतनी बड़ी हल्दी मेहंदी नहीं, मान लो कि ये तुम्हारे पास में एक सोलेनॉइड है, ठीक है। अब जब इसमें टॉर्क काम करेगा ना, पता क्या होता है, एक फोर्स अंदर काम करेगा, एक फोर्स बाहर काम करेगा, तो नेट समेशन ऑफ फोर्स तो जीरो हो जाएगा, लेकिन ये जो फोर्स है ना वो कपल एक्ट करेगा, जिसके वजह से टॉर्क आ जाएगा, जिसके वजह से टर्निंग इफेक्ट आ जाएगा सोलेनॉइड के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे अपन लिख सकते हैं कि नेट फोर्स इज जीरो। यहाँ पे अपन क्या लिख देंगे भाई साहब कि नेट फोर्स इज जीरो। यहाँ पे अपन क्या लिख देंगे sir, net force is zero. लेकिन टॉर्क निकालना, टॉर्क निकालना तो बनता है, तो यहाँ पे अपने पास बी की वैल्यू भी गिवन है और एंगल भी गिवन है 30 डिग्री, ठीक है। तो मैं यहाँ से सीधे टॉर्क निकालने पे फोकस करता हूँ। तो नाउ एंगल जो है वो गिवन है 30 डिग्रीज, और जो मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन है सर, मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन कितना गिवन है अपने पास, 7.5 10 टू द पावर माइनस टू। क्या लिखा है भाई, 7.5, क्या लिखा है भाई, 7.5 और 10 टू द पावर माइनस टू टेस्ला। तो देयरफॉर जब मैं टॉर्क निकालने के लिए आगे बढ़ूंगा तो टॉर्क का फॉर्मूला क्या हो जाएगा sir, M B sine theta. Torque का फॉर्मूला क्या हो जाएगा sir, M B sine theta. Now M की वैल्यू क्या है सर, एम की वैल्यू आ चुकी है 1.28, ठीक है, एम की वैल्यू आ चुकी है 1.28। उसके बाद बी कितना है अपने पास में, 7.5 10 की पावर माइनस दो, और उसके बाद साइन कितना है, साइन 30, तो साइन 30 की वैल्यू क्या हो जाएगी सर, वन बाई टू हो जाएगी, ठीक है। अब जरा आगे बढ़ते हैं, तो ये अपने पास कितना हो जाएगा भाई, ये 0.64 हो जाएगा, तो ये 0.64, ओके ओके ओके, 0.64 हो जाएगा, इंटू चल रहा है 7.5, इंटू चल रहा है 10 की पावर माइनस दो। मेरे ख्याल से यहाँ तक का फंड आप लोगों के दिमाग में सुप्रीम तरह से क्लियर हो रहा होगा, मेरे ख्याल में कोई दिक्कत यहाँ तक तो नहीं आ रही होगी, ठीक है। अब जरा गौर करें तो टाउ इज इक्वल्स टू क्या करेंगे अपन, 0.64। मेरी बात सुनना, एक बहुत ही शानदार चीज तुमको बताऊं, बहुत जबरदस्त चीज तुमको बताता हूं, ठीक है। ये अपने पास 0.64 था, यहाँ तक कोई दिक्कत तो नहीं है सर, यहाँ तक का फंडा पूरा क्लियर है। उसके बाद 7.5 था कि 0.75 था, चेक कर लें, 7.5 10 to the power minus two, yes sir, 7.5 10 to the power minus two, उसके बाद साइन थीटा आ चुका था, ठीक है। इसको रखा भाई, इसको ना मैं एक काम कर सकता हूँ, अगर मैं आ, क्या करूँ, सेवन सेवेंटी फाइव कर दूंगा, 10 की पावर क्या हो जाएगा, माइनस का 3 हो जाएगा, ठीक है। 75 कर दूंगा, 10 की पावर क्या हो जाएगा, माइनस का 3 हो जाएगा। अब जरा गौर करना, 0.64, ठीक है, इसको मैं ऐसे भी कर सकता हूँ, 75 10 टू द पावर माइनस वन मैंने यहाँ पे रखा, 10 टू द पावर 2 कर दिया, इट बिकम 75%। क्या बन जाएगा ये, 75% बन जाएगा। किसका सर, 75% बन जाएगा ये इसका, क्या बोलते हैं, 0.64 का। तो 75 मतलब क्या होता है, थ्री बाई फोर होता है बेसिकली, ठीक है। 75 क्या होता है, थ्री बाई फोर, तो ये 0.64 इंटू ये हो जाएगा थ्री बाई फोर इंटू क्या हो जाएगा ten to the power minus one, ठीक है। तो टॉर्क तुम्हारे पास में कितना हो जाएगा भाई, अ, जीरो पॉइंट सिक्स फोर का, अ, वन फोर्थ पार्ट निकालना, तो जीरो पॉइंट सिक्स फोर का वन फोर्थ पार्ट क्या हो जाएगा, अच्छा एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड, जीरो पॉइंट सिक्स फोर का one fourth part zero point one six हो जाएगा, तो जीरो पॉइंट वन सिक्स को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे जीरो पॉइंट फोर एट हो जाएगा, तो जीरो पॉइंट फोर एट और दस की पावर क्या हो जाएगा माइनस वन, तो ये टॉर्क का आंसर आ जाएगा zero point four eight, zero point four eight दस की पावर माइनस वन। इसको तुम अगर चाहो तो ऐसे भी कर सकते हो कि भाई पॉइंट को एक दफा आगे लेके आ जाना, तो क्या हो जाएगा ये फोर पॉइंट एट और दस की पावर, ये पता है स्टैंडर्ड डिनोशन होते हैं कुछ, ठीक है, कि मतलब जब आंसर अपन लिखते हैं ना तो something point something something point something, ये वाला पैटर्न अच्छा लगता है देखने में, ठीक है। तो फोर पॉइंट एट दस की पावर कितना है माइनस दो, और ऑब्वियसली ये टॉर्क है, तो newton metre is going to be the absolute unit, ठीक है। ये वाला फंडा समझ में आ गया? यस सर आ गया समझ में, सब कुछ तुम नोट कर चुके थे, यस सर नोट कर चुके थे। फोर्स जीरो है, एक फोर्स इधर है एक फोर्स उधर है, ठीक है। अब आते हैं यहाँ पे, A short bar magnet has a magnetic moment of zero point four zero point four eight joule per Tesla. तो इस दफा जो मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट है वो है zero point four eight joule upon tesla. क्या खूबसूरत बात है, बहुत शानदार, एक तरफा जबरदस्त, ठीक है। उसके बाद क्या है, give the direction and magnitude of the magnetic field produced by the magnet at a distance of ten centimetre from the centre, from the centre of the magnet, ठीक है, मैग्नेट के सेंटर से, ठीक है। और वो भी कहां पे, पहले निकालना है आपको एक्सिस पे दस सेंटीमीटर, मतलब दस सेंटीमीटर पे निकालना है, एट अ डिस्टेंस ऑफ कितना है दस सेंटीमीटर। तो आप जरा समझते हुए चलेंगे, जो अपन आर लेके चलेंगे ना वो आर अपन लेके चलेंगे दस सेंटीमीटर, सेंटी मतलब दस की पावर माइनस दो, सॉल्व आउट करेंगे तो दस की पावर माइनस एक मीटर आ जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। उसके बाद क्या है, एक्सिस पे निकालना है, फिर निकालना है इक्वेटोरियल पोजीशन पे, ठीक। तो सर पहले वाले पे अपन काम करना शुरू करते हैं, पहले अपन निकालते हैं एक्सिस पे, मतलब एक्सियल पोजीशन। और तुम लोग को अगर फॉर्मूला याद आ गया होगा तो इससे प्यारी बात तो क्या ही हो सकती है, ठीक है। अगर तुम लोग को फॉर्मूला याद आ गया होगा तो इससे प्यारी बात तो क्या ही हो सकती है। ये है अपने पास एक डाइपोल माना, ठीक है, ये इसकी, अ, साउथ पोल की स्ट्रेंथ है, ये इसकी नॉर्थ पोल की पोल स्ट्रेंथ है, साउथ हो गया नॉर्थ हो गया, ठीक है। अब ये अपन एक लाइन लगा देते हैं इसके ऊपर, <clears throat> ये अपने पास हो गया एक्सिस और ये हो गया इसका सेंटर, ठीक है। तो अब होता क्या है कि सेंटर से ना ये राइट में जा रहा होता है डाइपोल मोमेंट, बोलो हाँ कि ना, यस सर एब्सोल्युटली क्लियर, ठीक है। अब एक्सिस पे ही दस सेंटीमीटर की दूरी पर एक पॉइंट अपन ने ले लिया, ठीक है, एक्सिस पर ही दस सेंटीमीटर की दूरी पर अपन ने एक पॉइंट लेके रख लिया है। तो ये रहेगा पॉइंट, सेंटर से इस पॉइंट की दूरी जो है ना सर वो है आर के बराबर, सेंटर से इस पॉइंट की दूरी क्या है सर, आर के बराबर है। यहां तक का फंडा पूरा क्लियर है? यस सर पूरा क्लियर है। अब जरा गौर करते हुए चलना, कैसे निकालेंगे अपन मैग्नेटिक फील्ड का induction at the axial position, ठीक है।
फॉर्मूला होता है two K M by R cube. अरे वही है यार, इलेक्ट्रोस्टैटिक वाले फॉर्मूले याद हैं क्या? यस सर, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स वाले फॉर्मूले याद हैं, तो बस वही वाला फॉर्मूला अप्लाई करना है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। अरे वहां पे था two K P by R cube, तो वहां पे पी क्या था? इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट, यहाँ पे एम क्या है? मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट। इस लिहाज से अपन काम कर रहे हैं, ठीक है। तो मैग्नेटिक फील्ड का induction at the axial position is equal to two हो चुका है। के की वैल्यू क्या होती है सर? दस की पावर माइनस सात। उसके बाद एम कितना है सर? एम गिवन है जीरो पॉइंट फोर एट, तो फोर्टी एट और दस की पावर क्या हो जाएगा? माइनस दो, कोई दिक्कत नहीं है सर, ठीक है। अपॉन नीचे अपन क्या मारेंगे तो टू के एम नीचे मारेंगे अपन आर का क्यूब, मतलब क्या दस की पावर माइनस एक का क्यूब मारेंगे तो क्या हो जाएगा? दस की पावर माइनस का तीन हो जाएगा। भाई यहाँ तक का फंडा पूरा क्लियर है सर, सुप्रीम क्लियर है, ठीक है। तो अब मैग्नेटिक फील्ड का induction at the axial position, magnetic field का induction at the axial position कितना हो जाएगा ये सुनते हुए चलना, टू इंटू फोर्टी एट का नाइनटी सिक्स इंटू दस की पावर माइनस नौ और प्लस तीन करेंगे तो दस की पावर माइनस का छः हो जाएगा, ठीक है। तो मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन जो है वो अपने पास कितना आ जाएगा भाई, सही है ना, माइनस नौ प्लस तीन माइनस का छः, तो नाइन्टी सिक्स और ten to the power minus six हो जाएगा, ठीक है। Ninety six into ten to the power क्या हो जाएगा, माइनस सिक्स हो जाएगा। और यहाँ पे डायरेक्शन भी पूछ के रखी है कि किस डायरेक्शन में है मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन, तो मैं इसको लिख देता हूँ कि डायरेक्शन क्या होगा इसका, फ्रॉम, भाई मैग्नेटिक फील्ड ना साउथ से नॉर्थ की तरफ है, from S to N, from S to N side है, ठीक है। इतना समझ में आ गया। अब अपन निकालते हैं इसका दूसरा वाला केस, ठीक है। दूसरे में पूछा हुआ था एट द इक्वेटोरियल पोजीशन, दूसरे में क्या पूछ के रखा था, एट द इक्वेटोरियल पोजीशन, ठीक है। अब जरा ध्यान देना, इक्वेटोरियल पोजीशन में आप जानते हैं सर एक्सियल में निकाल लिया ना, उसका बस हाफ कर दीजिए, एक्सियल पोजीशन पे जो निकला ना सर उसका हाफ कर दीजिए तो मिल जाएगा इक्वेटोरियल पोजीशन की मैग्नेटिक फील्ड इंडक्शन। कोई दो राय इसके अंदर नहीं सर, कोई दो राय नहीं है इसके अंदर। अब जरा ध्यान देना, बस एक बार डायग्राम पे आप जरा फोकस करेंगे, मजा आ जाएगा जिंदगी का, मजा ही आ जाएगा। ये अपने पास, अरे बहुत डायपोल बड़ा सा बन गया क्या, ये है एक डायपोल, ठीक है। आप भी जानते हैं ये इसके साउथ पोल की स्ट्रेंथ है, आप भी जानते हैं कि ये इसके नॉर्थ पोल की स्ट्रेंथ है, ठीक है। और अब क्या है कि ये इसका बनेगा एक डाइपोल की लाइन बन जाएगी, ठीक है। अब क्या होगा कि भाई एक्सिस पर एक पॉइंट है, बोलो हाँ कि ना, यस सर, नहीं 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 इक्वेटोरियल, हाँ मत बोल देना बेटा, तुम्हें मैं चेक कर रहा था, अरे यार तुम भी यार कैसी बात करते हो। तो ये वाला पॉइंट है इक्वेटोरियल वाला पॉइंट, ठीक है। अब वहां पे आपको चाहिए मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन, तो आपको अगर याद हो इसका प्रॉपर डेरिवेशन, अगर याद हो, ठीक है, मैंने करवा के रखा है पूरा, और अगर आपको देखना हो तो भाई प्लेलिस्ट में चेक कर लेना, सब कुछ करवा के रख चुका हूं मैं आप लोग के लिए, ठीक है। तो जब आप इसकी वजह से निकालोगे ना तो इस तरफ गया था, इसकी वजह से अंदर आ गई थी फील्ड, तो नेट फील्ड जो है ना वो इस तरफ बच रही थी, ठीक है। So this was the magnetic field at the equatorial position. क्या आप इस बात से वाकिफ हैं? तो अपन लिख देंगे ऐसा, बिल्कुल वाकिफ है। अब इसका जो मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन बचेगा एट द इक्वेटोरियल पोजीशन वो कितना बचेगा? एक्सियल पे कितना आ गया 96 10 टू द पावर माइनस सिक्स, तो इक्वेटोरियल पे कितना आ जाएगा उसका हाफ, तो 48 आ जाएगा, 10 की पावर माइनस छः आ जाएगा, टेस्ला आ जाएगा, ठीक है। और इसका डायरेक्शन क्या हो जाएगा, फ्रॉम ये इस दफा नॉर्थ टू साउथ की तरफ जाएगा, ठीक है। तो मेरे ख्याल से ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो चुका है, ठीक है। तो फ्रॉम नॉर्थ टू साउथ या फिर along the north to south direction, ठीक है। आ गया समझ? यस सर, बिल्कुल सटीक तरह से समझ में आ गया, ठीक है। तो इसको अपन लिख देंगे along S to N direction, इसको आप लिख दीजिएगा along S to N direction, या फिर आप इसको लिख, और आप इसको लिख सकते हैं along north to south direction. ये दोनों तरह से इसका आंसर जो है वो कोट किया जा सकता है, ठीक है। भाई बताओ ये वाला पूरा फंडा क्लियर हो गया है क्या? जल्दी मुझे बताएं कि सर यहाँ तक का फंडा पूरा क्लियर हो चुका है कि नहीं हो गया? पक्का? बहुत शानदार, एक तरफा, बहुत ही जानदार, ठीक है। ये अपना पूरा हो चुका है। ये थे अपने पास में ncert के बहुत ही शानदार खूबसूरत से सात क्वेश्चन, जिसको मैंने बहुत ही डिटेल में पूरा क्वेश्चन सॉल्व कर दिया आप लोगों के सामने, ठीक है। अब मुझे लग रहा है कि इस वीडियो को देख करके ना आपको फील हो रहा होगा कि हाँ सर जितना पढ़ के रखा था ना वो सब चीज़ें इसके अंदर काम आ चुकी हैं। अगर आपको लगा कि इस वीडियो ने आपकी हेल्प करी है तो बनता यह है कि आप वीडियो को लाइक करें। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, इस वीडियो को फैला दो अपने सारे मित्रमंडल में, सबको बता दो कि Magnet Brains के चैनल पर प्लेलिस्ट में फिजिक्स में क्या क्या शानदार चीज़ें ऐड हो चुकी हैं और क्या ज़बरदस्त चीज़ें आप तक और भी जल्द से जल्द पहुंचने वाली हैं। अगर आपका कोई भी फीडबैक है या सजेशन है, तारीफ है या बुराइयां हैं या जो कुछ भी है, वो बड़े ही प्यार भरे शब्दों में अपनी सारी बातें आप मुझ तक पहुंचा सकते हैं यूजिंग द कमेंट सेक्शन, ठीक है। मैं और मेरी पूरी टीम सुपर एक्टिव रहती है। आप जो भी कमेंट हमको सेंड करते हैं ना, हम उस पर अच्छे से फोकस करते हैं। अगर आपका फीडबैक बहुत जेन्युइन लगता है तो उस पर बिल्कुल काम किया जाएगा, दैट्स अ गारंटीड थिंग। इसी के साथ खत्म करते हैं इस पूरे लेक्चर को। और जैसे कि आप सब जानते हैं कि Magnet Brains जो प्रोवाइड करता है वो है English medium as well as Hindi medium वाली classes with entire full complete syllabus coverage. CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board और वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। इसके अलावा अगर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप Magnet Brains के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के विजिट कर सकते हैं। Thank you so much.